मसीह यीशु के कादिर पाक और जलाली नाम में आप सबको आज सुबह बहुत बहुत सलाम पहुँचे। आ, हम सब जमा हैं कि हम खुदा के नाम को जलाल दें। खुदा जो कि हमें ज़िंदगी देता है, हमें तंदुरुस्ती अता करता है। मैं शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावंद हमें अपने हाथों में संभाले हुए है। और जैसे दाऊद कहता कि मैं सुबह को उठूँगा और उसी को पुकारूँगा क्योंकि वो मेरा खुदावंद खुदा है, वही मेरा तवक्कल है और वही मेरी पनाहगाह है। हमें अपने खुदा के पास आना है क्योंकि वो हमारी पनाहगाह है। हम सुबह को जब उठते हैं तो हमारे दिल में होता है कि हम फ़ौरन खुदा की हजूरी में झुकें, हम उसकी हजूरी में दुआ करें। वो लोग जो खुदा से प्यार करते हैं, खुदा के खादम, खुदा के बंदा पास्टर सलीम रज़ा हमारे साथ शामिल हैं और हम मिलकर खुदा के नाम को जलाल देंगे।
Praise Lord.
और अपनी रहनुमाई के लिए हम कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करेंगे वाइस की किताब और उसका ग्यारहवां बाब है, उसकी नौवीं और दसवीं आयत मुक़द्दसा को आज हम अपनी रहनुमाई के लिए देखेंगे। आज का कलाम बहुत ख़ास है। आप सब जो देख रहे हैं, अगर आपके पास बाइबल है तो आप खोलें हमारे साथ ताकि आप इस कलाम को एंजॉय कर सकें। पढ़ने में रहनुमाई खुदा के बंदा, खुदा के खादम पास्टर सलीम रज़ा करेंगे।
Good morning and God bless you everybody. खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से आज हम देखेंगे वाइज़ की किताब, उसका ग्यारहवां बाब और उसकी दो आयात, नौवीं और दसवीं दो आयात को हम देखेंगे। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में यूँ कलम बंद है, ए जवान तो अपनी जवानी में खुश हो और उसके अयाम में अपना जी बहला और अपने दिल की राहों में और अपनी आँख की मंजूरी में चल, लेकिन याद रख कि इन सब बातों के लिए खुदा तुझको अदालत में लाएगा।
हम्म
बस गम को अपने दिल से दूर कर और बदी अपने जिस्म से निकाल डाल, क्योंकि लड़कपन और जवानी दोनों बातिल हैं। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो।
आमीन आमीन।
आमीन जी,
आइए अपने सर को झुकाएं, हम दुआ करेंगे ताकि खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हमारी रहनुमाई करे और हम सबको बरकत दे। प्यार से भरे हुए खुदावंद, हम शुक्रगुजारी करते हैं क्योंकि तू अजीब मुशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप और सलामती का शाहज़ादा है। हम शुक्रगुजारी करते हैं तेरे ज़िंदा कलाम के लिए जो हर रोज़ हमारी रहनुमाई करता है, हमारी ज़िंदगी के हर हिस्से में हमें सिखाता है। हम शुक्रगुजारी करते हैं आज के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत बख्शना। मसीह यीशु के कादिर, पाक और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन।
आमीन जी। Praise Lord.
आज का हवाला बहुत खूबसूरत है, उसकी जो वर्स है, ए जवान तू अपनी जवानी में खुश हो।
यस
और जवानी ऐसे डेज़ होते हैं जिसमें ना तो फ़िक्र फ़ाका होता है, ना कोई हमें किसी की परवाह होती है, बल्कि जवानी में हम बहुत मज़बूत होते हैं हर बात में। हम देखें एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, कामकाज की एनर्जी होती है, बातचीत की एनर्जी होती है और बहुत सारे कामों में भी बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है। तो जवानी जो है ये बड़ा ख़ास ज़िंदगी का हिस्सा है। जो पूरी अगर हम बचपन से लेके बुढ़ापे तक अगर हम देखें तो जो सबसे खूबसूरत हिस्सा है वो जवानी का हिस्सा होता है।
यस
तो ये बड़ी खूबसूरत बात है कि जवान तो अपनी जवानी में खुश हो। आप इसके बारे में क्या कहेंगे कि, कि आपकी नौजवानों में बहुत ज़्यादा खिदमत है, तो बहुत सारे लोग भी आपके पास आते होंगे, बेटे बेटियां जिनको आप टीच भी करते होंगे, तो आज आप हमें क्या आप बता रहे हैं?
सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि बड़ा मुझे याद है कि जवानी के अय्याम ऐसे होते हैं कि यानी हॉस्टल में जब हम थे तो नौजवान लड़कों ने सर्दियों में विदाउट एनी जैकेट और स्वेटर, मैंने कहा बेटा ये सर्दी हो रही है, ठंडा मौसम हो रहा है, सर जी कुछ भी नहीं होता, जवान आदमी है।
<laughs>
तो नौजवान जो होते हैं इनको हमने अपने बड़ा कॉन्फिडेंस होता है कि ये हालात के साथ इनके अंदर एनर्जी होती है कि they can face tough time, चीज़ों को ये देख सकते हैं, उनके साथ फाइट कर सकते हैं।
बहुत ज़्यादा बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो इसलिए मैं देखता हूँ कि इनके अंदर बड़ी एनर्जी होती है, पावर होती है, क़ुव्वत मुदाफ़त ज़्यादा होती है और ये अपनी लाइफ का ये सबसे इम्पॉर्टेंट इरा होता है किसी भी इंसान की, जवानी का जो है उसमें वो बड़ा कॉन्फिडेंट होता है, उसमें बड़ा फ़ख्र होता है, अपने आप को बड़ा मेंटेन ऑटोमेटिकली मेंटेन रखता है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
जैसे ग्यारह से ऊपर जाएगा तो उसने धीरे धीरे अपने आप को मैनेज करना, मेंटेन रखना बहुत ज़्यादा। इसमें स्पेशली यहाँ पे जो गाइडेंस की गई है खुदा के खादम सुलेमान ने अपने अयाम के आखिरी हिस्से में इसको लिखा है।
हम्म। बिल्कुल।
उस वक़्त बहुत कुछ ऐसा हो चुका था जिसने उसे बहुत मायूस और परेशान किया और उसने देखा कि सब चीज़ों में से अब मैं गुज़र चुका हूँ, तो लेकिन उसने देखा कि तमाम बातों के लिए मुझे अदालत में जाना है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अब वो बुढ़ापे में फ़ील कर रहा था कि वो एनर्जी, वो ताकत, वो कुव्वत अब मेरे पास नहीं रही है।
नहीं रही है।
खुदा के खादिम सुलेमान ने अपने बुढ़ापे के अयाम में, आखिरी अयाम में इस बुक को कलमबंद किया और जवानी के उन दिनों को, चीज़ों को, कोताहियों को और सब चीज़ों को वो याद कर रहा था और इसीलिए उसने बतौर नसीहत के तौर पे, एज ए एडवाइस के तौर पे नौजवानों को बोला है कि जो कुछ भी तुम कर रहे हो ना, जो तेरा मन चाहता तो कर रहा है, तो याद रख इन तमाम बातों के लिए तुझे खुदा के सामने आना है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। हाज़िर होना है, बिल्कुल।
और स्पेशली ये जो कॉशन है, ये आगाही है, ये इस बात के लिए नहीं, उन कामों के लिए नहीं जो कि कुछ अच्छे किए हैं, बल्कि उन कामों के लिए कि अगर तू if you are doing something wrong, बुरे कामों में लगा हुआ है, बुरी सोसाइटी है, बुरी कंपनी है, बुरे कामों की तरफ कशिश है, तो इस बात को याद रख कि इन तमाम बातों के लिए तुझे जवाबदेह होना है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल बिल्कुल।
बिल्कुल, और ये नौजवानों को नसीहत की गई है, नौजवानों को बताया गया है, आगाह किया गया है।
यस
ये सारा सुलेमान बादशाह की ज़िंदगी का निचोड़ है। और उसने, अगर हम इसके आखिरी समय देखें तो उसने लिखा है कि लड़कपन और जवानी दोनों ही बातिल है, यानी कि वो इस प्रोसेस में से गुजरा है, उसने जवानी गुजारी है, जवानी के तमाम अयाम को भी उसने इंजॉय किया है, तो भी वो अपना एक्सपीरियंस बता रहा है।
yes
और कोई भी बंदा है वो अपना एक्सपीरियंस ही बताएगा। जैसे एकदम से अभी हमने जब ये पढ़ा है तो मुझे वो अपने अयाम याद आ गए कि जब हम भी पहाड़ों पे चढ़ा करते थे या कहीं भी ऊंची जगह पे चढ़ना तो हमें डर नहीं लगता था, मगर अब जब चढ़ते हैं तो फिर थोड़ा सा सोच समझ के चढ़ते हैं, या फिर थोड़ा संभल के हम बहुत सोच समझ के कदम को उठाते हैं। अगर लाइक कोई चीज़ भी ऊंची जगह से उठानी है तो बड़े संभल के, बड़े सोच के हम उस जगह को हम देखते हैं। तो ये वाकई जो ये नसीहत है ये नौजवानों को है, जो उनके जवानी के अय्याम बहुत फ्रेश होते हैं, ज़हन बिल्कुल ताज़ा होते हैं, और अबलीस जो है इसी टाइम में बच्चों को टारगेट करता है, हमारी नौजवान बेटियों को, हमारे नौजवान बेटों को, क्योंकि उसका हमेशा से उसका टारगेट जो है वो हमारे बच्चे भी रहे हैं और हमारी इज़दवाजी लाइफ तो रही है।
yes.
अगर देखें तो बाग़ अदन में भी यही हुआ है कि उसने ख़ानदान को टारगेट किया है, तो आज भी टारगेट ख़ानदान भी हैं और इसके साथ साथ हमारे नौजवान बेटे बेटियां भी हैं।
यस नौजवान भी नौजवान तो आज बिल्कुल लेटेस्ट देखा जाए करंटली हम सूरत को देखें तो बहुत ज़्यादा हैं।
हम्म हम्म
उनका रुझान मामला जो हैं वो हाइड हिडन में बहुत ख़तरनाक है।
हम्म बिल्कुल।
तो इसलिए हमें बहुत ज़रूरत है कि बच्चों को न कि वॉच करें, उनकी लुक आफ्टर बेहतर तौर पे करें, उनको फ्रेंडली ज़्यादा माहौल दें, ताकि रात उन्हें ज़रूरत ना पड़े कि हमें कोई और फ्रेंड लेना है, ताकि मैक्सिमम मामा और पापा के साथ या अपने जो क्लोजेस्ट अच्छे लोग हैं उनके साथ वो अपना वक्त गुजारे।
बिल्कुल। गुजार सकते हैं।
तो इसके साथ साथ हम बाजी हम देखते हैं एक और बड़ी ख़ास बात, मुझे भी खुदा का खादिम यूसुफ याद आ रहा है कि उसने अपने अच्छे उसके अंदर भी प्राइड था, उसके लिए लॉस का बायस भी बना, लेकिन उसने मैक्सिमम अल्टीमेटली वो टीचिंग जो पापा से पाई थी कलाम की, उसको उसने बेहतर राह की तरफ उसने गुजारा और उसको इम्प्लीमेंटेशन में लेके आया, अमलन उसको लेके आया।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल
और हम देखते हैं कि जो कुछ जवानी में उसने किया था अच्छा, उसका रिज़ल्ट एट the end तक उसके लिए, उसके घराने के लिए और लोगों के लिए बरकत का बायस बना।
बिल्कुल। बिल्कुल। और देखिए ये खुदा का कलाम है जो कि हमारी रहनुमाई करता है, हमें सिखाता है, और ये बिल्कुल एक्सपीरियंस में से गुज़र के तो फिर ये बात सुलेमान बादशाह यहाँ पे बयान कर रहा है कि जवान तो अपनी जवानी के अय्याम में खुश हो और उसके अय्याम में अपना जी बहला। यानी कि ये वो दिन होते हैं जिसमें हमारे अंदर खुशी होती है, हमारे अंदर जोश होता है, हमारे अंदर जज्बा होता है, हम खुशी के साथ हर काम कर रहे होते हैं, जोश के साथ हर काम को कर रहे होते हैं, और आ, हमें ये सब कुछ करना है।
यस
और दिन ही दिन जो है ये हमारी जवानी ही है जिसमें हमें अपने कामों को निपटाना है।
को सर अंजाम देना, बिल्कुल।
तो जैसे आप भी अक्सर क्योंकि टीचिंग लाइन में भी हैं, इस एज में इतनी मैट्रिक हो जानी चाहिए, इस एज में एफए हो जाना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें देखें अकॉर्डिंग टू एज ही अच्छी लगती हैं।
बहुत। और इसमें मैं बड़ा अच्छा फील करता हूँ, जैसे बाजी आप ने कि नौजवान बेटियों के साथ बड़ा अच्छा टाइम स्पेंड करती हैं, बड़ी डिवोशन के साथ।
बिल्कुल।
जस्ट टेम्प्रेरी नहीं होता। जब मैं ऑब्जर्व करता हूँ मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि वो न कि बहुत डीप फ्रेंड है विद you, यानी कि बेटियों को जब मैं देखता हूँ बच्चे आपके बहुत क्लोज़ हैं, तो ये उनका टाइम लड़कपन का और जवानी का जब एक अच्छे फ़र्द के साथ एक अच्छे साए में गुजरता है और वो सीखते हैं अपने सीनियर से, तो अल्टीमेटली उनकी लाइफ खूबसूरत होती है।
हाँ जी, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। हम्म, शुक्र है खुदा का।
फिर उनके बदन में बदी नहीं होगी, उनके ख्यालात में बदी नहीं होगी, अगर अटैक होंगे भी तो रुक जी जाएंगे, वो फाइट करेंगे उसके अगेंस्ट जो है।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसी है। बिल्कुल। और हमें तमाम नौजवान बेटियों को और बेटों को अपनी ज़िंदगी पर गौर करना है, देखना है कि कौन सी जगह से हम कमज़ोर हैं।
यस।
और जैसे लिखा हुआ है कि अपने दिल की राहों में और अपनी आंखों की मंजूरी में चल, यानी कि जो दिल में चाहता है, जो आपका दिल चाहता है वो आप ज़रूर करें, मगर हमें एक लिमिटेशन में रह के करनी है। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि तू अपने बेटे की ऐसी राह पर तरबियत कर जिस राह पर उसे चलना है। और यहाँ पे फिर मैं बार बार पेरेंट्स की तरफ ही आ जाती हूँ कि यहाँ पे पेरेंट्स का रोल है कि हमें, क्योंकि बच्चा जवान हो रहा है, बेटी जवान हो रही है, तो अगर आप ख़बरदार नहीं होंगे, आप अगर बेदार नहीं होंगे, तो कैसे आप अपने बच्चों को बताएंगे, कैसे वो सीधी राह पर चल पाएगा। ये पेरेंट्स की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। तो फिर हम बच्चों को बता सकते हैं बीइंग अ पेरेंट्स कि किस राह पर चलना है, कौन सी राह दुरुस्त है, कौन सी राह जो है वो गलत है जिस पर आप चल रहे हैं। ये पेरेंट्स की जिम्मेदारी है।
अल्टीमेटली बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। पेरेंट्स की कई दफ़ा पेरेंट्स लेकिन थोड़ा सा यानी कि डिफरेंट रिएक्ट करते हैं।
हम्म।
स्कूल, कॉलेज कॉलेज या यूनिवर्सिटी की तरफ वो देखते हैं कि तरबियत का काम भी वही करेंगे, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म।
Just they teach them subject, उन्होंने सब्जेक्ट्स को पढ़ाना होता है और अल्टीमेटली मॉरल वैल्यूज़ वो शेयर करनी होती, बतानी होती हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन मैक्सिमम जो टाइम प्रैक्टिकली गुजरता है इवेंट्स के लिए या प्रैक्टिकल लाइफ के लिए मामा और पापा का ज़्यादा गुजरता है।
हम्म।
तो घर के अंदर से ही बेसिकली मामा को पहली यूनिवर्सिटी बोल दिया गया कि पहली दरसगाह जो मामा है, इट मीन वहाँ से स्टार्ट है।
बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे ही है।
तो घर एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहाँ से मामा और पापा टीच करते हैं कि जवानी के अय्याम को कैसे गुजारना है और किस तरह से वंडरफुली लाइफ को टैकल करना है।
हम्म। बिल्कुल। और जब मैं बहुत छोटी थी तो हम एक एडवर्टाइज़ हम देखा करते थे, वो सिगरेट की थी कि जिसमें बाप सिगरेट पी कर गया है और जैसे ही बाप उठ के कहीं बाहर काम से गया है तो फ़ौरन उसके बेटे ने उसके बुझे हुए सिगरेट को उठाया है और ख़ुद पीने की कोशिश की है। इसका मतलब है कि जैसा बाप करके गया है, बेटा प्रैक्टिकली अपनी ज़िंदगी में उसे करने की कोशिश कर रहा है। तो माँ बाप की ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा है। बच्चे जवान हो रहे हैं, बेटी जवान हो रही है, बेटा जवान हो रहा है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उनको बताएं कि कौन सी राह खुदा तक जाती है। रास्ते दो ही हैं, एक रास्ता जो है ज़िंदगी की तरफ जाता है और एक राह है जो हमें आ, मौत की तरफ लेके जाता है। चुनाव हमारा है, हमारा खुदा ने ये हम पे आ, ये छोड़ा कि हम उसे अपनी ज़िंदगी में कबूल करते हैं या नहीं करते हैं। अभी क्योंकि ब्रेक का वक्त हुआ जाता है, कहीं मत जाइएगा, हम मिलते हैं ब्रेक के बाद। God bless you. Welcome back. आप देख रहे हैं Morning Star और ये हम सब का फेवरेट प्रोग्राम है। और हम आज हम बात कर रहे थे खुदा के कलाम मुक़द्दस में से कि हमें अपनी जवानी के अयाम कैसे गुजारने हैं। पहले तो हम डिस्कस कर रहे थे कि जवानी क्या है, ये कैसा ऐसे डेज़ हैं, ऐसी ज़िंदगी का एरिया है, ऐसी ज़िंदगी का हिस्सा है जिसमें जोश होता है, जज्बा होता है, लगन होती है और फिर हम हर काम को बहुत फुर्ती के साथ करते हैं। तो ये जवानी है और इस जवानी में हमें अपने दिल को भी बहलाना है, खुश भी होना है, इंजॉय भी करना है। जवानी क्योंकि बार बार नहीं आती, हमें इंजॉय भी करना है, मगर याद रखें कि इस जवानी के अयाम के बाद हमें खुदा की हजूरी में भी आना है। हमें क्योंकि खुदा का कलाम हमें बहुत खूबसूरती के साथ यहाँ पे नसीहत करता है। यहाँ पे वाइज अपनी ज़िंदगी का खूबसूरत अपना जो उसने उसका एक्सपीरियंस है, जो उसके उसने गुजरे हुए अयाम है, वो इस जगह पे वो बयान कर रहा है। यहाँ पे लिखा हुआ है, उसके अयाम में अपना जी बहला और अपने दिल की राहों में और अपनी आंखों की मंजूरी में चल। आगे लिखा हुआ है कि याद रख। यहाँ पे आ, सुलेमान बादशाह नसीहत करने के बाद हमें बता रहे हैं कि याद रख, हमें इन चीज़ों को याद रखना है। हम अपनी आंखों के मुताबिक भी चल रहे हैं, हम अपने दिल के मुताबिक भी चल रहे हैं, मगर यहाँ पे वो रिमाइंडर दे रहा कि याद रख कि इन तमाम बातों के लिए खुदावंद तुझको अदालत में लाएगा।
यस,
यहाँ पे पहले नसीहत की गई है और फिर इसके बारे में, उसके अंजाम के बारे में भी आगाह किया गया है कि क्या हमें करना है।
अदा किया गया, बिल्कुल ऐसे। यस,
तो मैं समझती हूँ कि पहले तो पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी भी है, मगर जब बच्चा जवान हो जाता है, बेटी जवान हो जाती है, तो फिर उसकी ज़िम्मेदारी वो खुद रिस्पॉन्सिबल हो जाता है।
बिल्कुल ऐसे,
पेरेंट्स तो रिस्पॉन्सिबल होते ही हैं, मगर वो खुद भी अपनी लाइफ का रिस्पॉन्सिबल हो जाता है, समझदार हो जाता है, उसको अक्ल आ जाती है, उसको अच्छे और बुरे की भी समझ आ जाती है। तो हम देखते हैं यहाँ पे कि अदालत में हमें लाया जाएगा।
बिल्कुल ऐसे बाजी। यहाँ पे स्पेशली जो डिस्कस किया गया वो है यानी कि मॉरल वैल्यूज़ है।
मॉरल वैल्यूज़ में यानी कि हम नौजवान लड़कों को देखते हैं जो तरबियत जिनकी नहीं की जाती या जो अच्छी बातों को एक्सेप्ट नहीं करते, वो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में चले जाते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो उस क्राइम में उनसे कत्ल भी हो जाता है, लोगों को हर्ट भी करते हैं, लोगों को तंग भी करते हैं, बहुत सारे बहुत कुछ होता है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अल्टीमेटली ना सिर्फ दुनिया की अदालत तक वो जाते हैं बल्कि खुदा की अदालत तक भी उनको जाना होगा।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
इसी तरह से बेटियां भी हैं, अगर वो किसी भी ऐसी जो नापसंदीदा हिकमत है या बातें हैं या एक्टिविटीज़ हैं उसमें शामिल हैं तो अल्टीमेटली उनको भी इसका खमियाजा भुगतना पड़ता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
एक और बड़ी ख़ास बात बच्चे मैंने कि देखी है कि जो बच्चे अपनी टीन एज में स्टडी करने की बजाय, चर्च को टाइम देने की बजाय, यूथ और संडे स्कूल को टाइम देने की बजाय, अपने स्कूल और कॉलेज को टाइम देने की बजाय वो गैर ज़रूरी बातों में शामिल रहते हैं, अल्टीमेटली उनका अज़दवाज भी कामयाब नहीं होता। ये भी ज़मीन पर रहते हुए एक बहुत बड़ा नुकसान होता है, इसलिए कि नाकस अकल होती है, उसी नाकस अकल को लिए हुए, एक्टिविटीज़ को लिए हुए, असर को लिए हुए वो आगे जाते हैं।
नहीं हो पाता। हम्म बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल। और ऐसे ही है ये नौजवान बेटे और बेटियों के लिए है, क्योंकि जब बच्चा बड़ा हो जाता है, नौजवान हो जाता है, तो वो उसको वो हिकमत और दनाई की बातें करता है, अच्छे और बुरे का उसे पता चल चुका होता है कि झूठ बोलना गुनाह है।
यस। हम्म।
तो ये नौजवान बेटे और बेटियों को याद रखना है, ये मत सोचे कि कोई हमें देख नहीं रहा। अगर बेटी है तो वो ना मत समझे कि मेरे पेरेंट्स नहीं मुझे देख रहे, मुझे बाहर से कोई नहीं देख रहा।
हम्म।
नो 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 नो, आप ये मत समझे, एक ज़ात अक़दस है जो आसमान पर है और जो हमें देख रही है, हर लम्हा, हर घड़ी, हर वक्त देख रहा है, और वो खुदा है।
Praise God.
याद रखें, दाऊद बादशाह जो खुदा के दिल के मुताबिक था, तो उस वो कहता है कि मैं कहाँ छुप कर जाऊँ, खुदावंद मैं तुझसे कहाँ भागूं, मैं पताल में उतर जाऊं तो देख तू वहाँ भी है, मैं ज़मीन के असफल में भी समा जाऊं देख तू वहाँ पे भी है। तो यानी कि खुदा हर जगह मौजूद है। तो हमें इस चीज़ को याद रखना है, वो बेटा है या बेटी है, आप ये मत सोचें कि हम गलत काम कर रहे हैं, हम गलत कारियाँ कर रहे हैं, हम जो हमारा रवैया दुरुस्त नहीं है, हम अपने पेरेंट्स को चीट कर रहे हैं। तो ये याद रखें कि लिखा हुआ है, लेकिन याद रख इन सब बातों के लिए यहाँ पे हमें तंबीह की गई है कि इन तमाम बातों के लिए हमें अदालत में लाया जाएगा। यहाँ पे हमारी अदालत होगी, ज़मीन पर तो हो ही जाती है, मगर एक अदालत है जो खुदा हमें हमसे पूछेगा कि हमने अपना वक्त कैसे गुजारा है।
पे।
क्योंकि सुलेमान बादशाह जैसे लिखा, उसने कहा कि अपने दिल को भी बहला, खुश हो, अपने जी अपनी आंखों के मुताबिक चल, अपने दिल के मुताबिक चल, मगर इन तमाम बातों को याद रख कि जो कुछ तू अप, अपने दिल की मंजूरी के मुताबिक चल रहा है, जो आंखों की मंजूरी के मुताबिक चल रहा है, ये तमाम बातों का जवाब दे खुदा को आपने होना है।
हम्म। होना है।
हमें ख़बरदार होना है। हमारी जवानी जो है ये हमेशा नहीं रहती, जवानी जो है ये ख़त्म हो जाती है, मिट जाती है।
और जवानी जो है ये अगर बचपन गुज़र जाता है, लड़कपन भी गुज़र जाता है, जवानी भी गुज़र जाती है, याद रखें बुढ़ापा भी आता है।
यस, और जवानी जो है ये खुदा के पसंदीदा है बहुत ज़्यादा।
बिल्कुल।
और ये टाइम बेसिकली जवानी के अंदर अगर हम खुदा की तरफ से देखें तो ये वो टाइम है जिसमें हमको ज़्यादा खुदा के क्लोज़ होना है।
बिल्कुल।
अ, सभी लोग अल्टीमेटली ओल्ड एज में सभी होते हैं, तो ये वो टाइम है जो खुदा को बहुत पसंद है।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल।
और खुदा चाहता है कि हम क्वालिटी टाइम चर्च के साथ, चर्च में खिदमत के साथ और खुदा के साथ क्वालिटी टाइम गुजारें।
बिल्कुल।
खुदा बेसिकली अपनी तरफ से ये चाहता है।
बिल्कुल।
कलीसियाई जो खिदमात हैं, अपने पासबान के ताबे रहें, सीखें ज़्यादा, उनके साथ रहें, ये अच्छा टाइम होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और दूसरी तरफ अगर हम स्टडी को देखें तो गवर्नमेंट ने भी इसको डिज़ाइन किया कि टीन एज के अंदर अंदर ही हमें पढ़ना है ज़्यादा, और टीन एज के अंदर अंदर ही यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक हमें अपनी एजुकेशन को कंप्लीट कर लेना है।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
यानी कि इतना ये एनर्जी वाला इतना चार्म टाइम होता है जिसमें हमें बेसिकली अच्छे कामों के लिए इन्वेस्ट करना है।
<laughs> बिल्कुल।
गलत में करेंगे तो फिर बस बैठे हुए हैं, तो लेकिन अच्छे में करेंगे तो आउटपुट उसका ना सिर्फ बुढ़ापे में बल्कि एवर लास्टिंग है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे ही है।
उसमें हम अपनी ज़ात के लिए भी फ़ायदेमंद है, अपने घराने के लिए फ़ायदेमंद है, अपने चर्च के लिए फ़ायदेमंद है, अपनी कम्युनिटी और कंट्री के लिए फ़ायदेमंद है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इंग्लिश जितने भी आज हम देखें कि आर्मी में भी जब लिए जाते हैं तो बिल्कुल एनर्जेटिक नौजवान होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, उनके अंदर जोश और जज्बा होता है और वो अपनी सरहदों की हिफाजत करते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। ऐसे ही है।
आर्मी को भी वही टाइम चाहिए होता है, खुदा को भी वही टाइम चाहिए, डिपार्टमेंट्स को यही अच्छा टाइम चाहिए, एजुकेशन के लिए ये टाइम है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसे।
तो बेसिकली तमाम ऐसे गलत कामों से हट के नौजवान को ज़रूरत है कि अपनी अच्छे कामों में एनर्जी का इस्तेमाल करें।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। और खुदा के खादम पास्टर खालिद साहब अक्सर कहते होते हैं कि जो अपनी जवानी में मेहनत करता है तो उसको बुढ़ापे में नहीं मेहनत करनी पड़ेगी, और जो जवानी में अपने टाइम को वेस्ट करता है फिर उसका बुढ़ापा जो है वो फिर मेहनत करते गुजरता है।
यस,
तो जवानी जो है ये बहुत खूबसूरत है। इस जवानी में आप अच्छे काम करें, अच्छी बातों को अपनी ज़िंदगी में लें और अच्छे कामों को सर अंजाम दें, क्योंकि खुदा नहीं चाहता कि हम बुरे कामों में हम अपनी ज़िंदगी को गुजारें। अगर हम वाइज़ की किताब उसके बारहवें बाब और उसकी आ, उसकी पहली आयत मुक़द्दसा की तिलावत करें, और अपनी जवानी के दिनों में अपने खालिक को याद कर, जबकि बुरे दिन हनूज़ नहीं आए और वो बरस नज़दीक नहीं हुए जिनमें तू कहेगा कि इनसे मुझे कुछ खुशी नहीं। यहाँ पे जैसे आप पहले आप बात कर रहे थे कि हमें अपनी जवानी के अय्याम में ही अपने खालिक को याद करना है।
यस, याद करना है। और ये बच्चे खुदा को बहुत पसंद है।
हम्म।
जैसे दाऊद की एग्जांपल को हम देख लें, फिर मैं देखता हूँ कि ये इतना, जैसे जाती जूलियस से जब उसकी फ़ाइट हुई तो वो इतना एनर्जी से, स्पिरिचुअल एनर्जी एनर्जी से फुल था और उसने बड़ी दलेरी के साथ उस चैलेंज का फैसला यानी कि उसको फ़ाइट किया है।
हम्म। बिल्कुल।
फिर हम देखते हैं कि इतना वो एनर्जेटिक है, स्पिरिचुअल इतनी पावर उसके अंदर मौजूद है, खुदा के साथ इतना क्लोज रिलेशन है कि वो एक लाठी के साथ, एक आसा के साथ वो दुश्मन को, यानी कि अगर शेर बब्बर आ जाता है उसके जानवरों को कुछ कहने के लिए तो वो मार डालता है, रीछ का मुकाबला कर लेता है।
हम्म बिल्कुल।
तो इतना कॉन्फिडेंस उसका डेवलप हो गया जवानी के ही अयाम में कि उसने जाती जुली जैसे ख़तरनाक बंदे के साथ भी फाइट की।
बिल्कुल, आज बहुत सारे नौजवान बेटे और बेटियां हैं जो दूसरों की खातर, जिस्मानी रिश्तों की खातर अपनी ज़िंदगियों को दाव पे लगा देते हैं, अपनी ज़िंदगियों को बर्बाद कर देते हैं और ये कोई अच्छा फ़ैसला नहीं है।
यस
अपनी ज़िंदगी जब हम खुदा के साथ गुजारते हैं, जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, जब हम दुआ करते हैं, तो फिर खुदा हमारी ज़िंदगी में काम करता है। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि नौजवान ऐसे हैं जैसे ज़बरदस्त के हाथ में तीर। नौजवान जो हैं ये उनके अंदर कुव्वत है, इनके अंदर ताकत है, इनके अंदर इतनी कैपेसिटी है कि ये उन कामों पर गालिब आ सकते हैं जो वो सर अंजाम दे रहे हैं।
यस
ये हमारी ज़िंदगी में हम गालिब आ सकते हैं, हम खुदा की कुव्वत और उसके ज़ोर के साथ ही गालिब आ सकते हैं। दुश्मन अबलीस जो कि ख़ता की रूह है, और याद रखें वो खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि वो हमारे दरवाजे पर दबका बैठा हुआ है, बल्कि वो हमारी जान का मुश्ताक है।
यस यस
हमें ख़बरदार होना है, हमारी नौजवान बेटियों को, बेटों को ख़बरदार होना है, आपने खुद भी ख़बरदार होना है। पेरेंट्स तो रिस्पॉन्सिबल हैं ही, मगर हमारी नौजवान बेटियों को और बेटों को भी ख़बरदार होना है। आप देखें, आप खुदा के कलाम मुक़द्दस को देखें, पढ़ें इसको और फिर अपने आप को चेक करें और खुदा के कलाम में आप देखें कि मैं किस राह पर चल रहा हूँ, क्या ये राह मेरी खुदा की तरफ जा रही है या ये रास्ता जो है मुझे दुरुस्त जगह पे लेके जा रहा है। क्योंकि याद रखें इब्लीस तो आपको जो है वो आपको झंझोड़ता है, वो आपको गलत ट्रैक पर लेके जाने की कोशिश करता है, मगर ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस राह का चुनाव करना है। बेटा है या बेटी है, आप गलत रास्तों को ना चुनें, क्योंकि ये ज़िंदगी की तरफ नहीं बल्कि मौत की तरफ लेकर जाते हैं। हमें ज़िंदगी की राह को अपनाना है और ज़िंदगी की राह जो है वो सिर्फ यीशु मसीह है।
यस बिल्कुल ऐसे ही
और जो यीशु मसीह को अपना लेता है, खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि सच्चाई से वाकिफ़ हो गए तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी।
सच्चाई तुमको प्रेज़ लॉर्ड।
और सच्चाई जो है वो सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह है। हमें खुदावंद यीशु मसीह को जानना है, उसको अपनी ज़िंदगी में पहचानना है और उसको अपनी ज़िंदगी में लेना है, तो फिर यकीनन हमारा जो दिन है वो खुदा की हुज़ूरी में अच्छे गुजरेंगे। और जैसे खुदा के कलाम में भी लिखा हुआ है कि अपने जवानी के अय्याम में अपने खालिक को याद कर।
और इसमें बस मैं ऐड करना चाहता हूँ, बड़ा खूबसूरत वर्ड है रिस्पॉन्सिबिलिटी की, जैसे अभी बात कर रहे थे कि सिर्फ महज मामा पापा की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, बल्कि दो हमें बड़ी स्ट्रॉन्ग एग्जांपल्स बाइबल मुक़द्दस में मिल जाती हैं।
जी बिल्कुल।
दानियल की, वो मामा पापा से उस्तादों से दूर, लेकिन उन्होंने सीख चुके हैं अपने दिनों में।
बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल।
और यूसुफ उसने सीख लिया है लेकिन एक गैर कौम में है। दोनों ने, दानियल ने और यूसुफ ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी का ज़बरदस्त मुजाहरा किया है।
बिल्कुल।
उन्होंने जो अच्छा सीखा था वहाँ पे उन्होंने कर दिखाया।
बिल्कुल।
और उन्होंने ना सिर्फ आप अपने अपने लिए बल्कि गैर कौमों के लिए बरकत का और तब्दीली का बाइस बने।
बिल्कुल। और अगर हम देखें पास्टर सलीम रज़ा कि यूसुफ और दानियल ये दोनों ही ग़ुलामी की हालत में हैं, और ये दोनों ना सिर्फ ग़ुलामी की हालत में हैं, नौजवानी की हालत में भी हैं।
यस,
नौजवान हैं, जैसे क्वाइट यंग कहा जाता है, वो जवान है, और मगर फिर भी इन्होंने खुदा की राह को नहीं छोड़ा, इन्होंने खुदा के फरमान को नहीं तर्क किया, इन्होंने खुदा के हुक्मों को अपनी ज़िंदगी में भुलाया नहीं है, बल्कि याद रखा है।
बिल्कुल ऐसे।
हमें अपने जवानी के अय्याम में अपने खालिक को याद रखना है, ताकि हमारी जवानी, हमारा बुढ़ापा, हमारी ज़िंदगी का तमाम हिस्सा खुदा के साथ गुजरे। वक्त कम है, बातें बहुत ज़्यादा हैं, कलाम बहुत खूबसूरत है जो हमारी ज़िंदगी को ताज़गी बख्शता है। हर सुबह हम खुदा के कलाम को सुनते हैं, सीखते हैं और बरकतों को हासिल करते हैं। अब हम खुदा की हुज़ूरी में झुकेंगे, अपने आप को खुदा की हुज़ूरी में पेश करेंगे, और वो बेटा और वो बेटी और वो माँ बाप जो अब भी खुदा से दूर हैं, खुदा के पास आ जाएं। खुदा आपसे प्यार करता है, वो आपकी ज़िंदगी को तब्दील करना चाहता है, वो चाहता है कि आपकी ज़िंदगी में खुदा का नाम जलाल पाए। Hallelujah, praise God, Hallelujah.
Praise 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 the Lord. Hallelujah,
प्यार से भरे हुए खुदावंद, मैं शुक्रगुजारी करती हूँ आज के ज़िंदा कलाम के लिए जो खूबसूरत है, जो हमारी ज़िंदगियों को कुव्वत बख्शता है, जो हमें खुदा ताकत बख्शता है, हमें हर रोज़ नया दिन नई कुव्वत के साथ देता है।
hallelujah. Yes Father,
हम शुक्रगुजारी करते हैं। आज सुबह हम जब तेरी हजूरी में आए हैं, झुके हुए हैं तेरी हजूरी में, सरनगू है तेरी हजूरी में, हम अपने आप को, अपने ख़ानदानों को, अपने घरानों को, अपने बेटे बेटियों को तेरी हजूरी में अपलिफ्ट करते हैं। जितने अजीज़ देख रहे हैं, जितने अजीज़ सुन रहे हैं, जितनी बेटियां देख रही हैं, जितने बेटे देख रहे हैं, उन तमाम के लिए मैं बरकत और सलामती की दुआ चाहती हूँ। ऐ खुदावंद, उनके जवानी के अय्याम ऐ खुदावंद वो तुझ में गुजरें, तेरी हम्द सना में गुजरें, तेरी तारीफ़ में गुजरें, तेरे नाम को जलाल देते हुए गुजरे खुदावंद। और वो बेटे बेटियां जो खुदावंद अपनी राहों से फिर चुके हुए हैं, गलत राह पर चल रहे हैं, मेरी उनके लिए भी दुआ है कि उनको तू सीधा राह दिखा, ताकि खुदावंद उनकी ज़िंदगी बच जाए, क्योंकि तू किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि तू चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुँचे। खुदावंद तो अपने नाम और अपने जलाल के लिए इस कलाम के वसीला से बहुत सारी ज़िंदगी में अपना काम करना, ताकि तेरा नाम जलाल पाए।
yes,
हम सबको बरकत दे और सलामती बख्श।
praise Lord.
मसीह यीशु के कादर पाक और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन।
आमीन आमीन।